अच्छा सुनो ओनलाइन स्टिक्षन में स्वागत है आपका चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना और कर लिए है तो सब्सक्राइब कर दो घंटी का बटन दबाना बिल्कुल मत भूलना और जल्दी से नौट बुक लेके बैट जाओ साथ साल नौट दो बनाना है पेपर में अच्छे नमबर लाना है तो चलो आज के टोपिक की करते धमा के दार शुरुवात हे हलो गाइस गुड मॉर्निंग और वैल्कम बेक टो ओनलाइन शिक्षन मैं हूं आपके साथ अंजली बालियान सो फ्रेंट्स कल की किलास में हमने डिसकस किया था विरामचिन क्या होते हैं किसने विरामचिन के बारे में बताया और यह कितने होते हैं विरामचिन का अर्थ क्या होता है और शुरुवाती के इस लिस्ट में आप देख सकते हैं शुरुवात के जो साथ विरामचिन हैं इन दोस्तों बहुत ही important class है क्योंकि यहां से आपको नहीं पता होता कि इस topic से कौन सा विराम चिन आपके exam में आ जाए तो इसके लिए जरूरी है कि आप पूरी class को बहुत ध्यान से देखें तो अगले विराम चिन है निर्देशक चिन आज हम इसके बारे में बात करेंगे किसके निर्देशक चिन के ठीक है दोस्तों निर्देशक चिन क्या आपको पता है कि इसका sign कैसा होता है अगर नहीं तो कोई बात नहीं है आपने देखा हो कि जब भी आप कोई उधारन देते है तो आप लिखते है जैसे कि उधाहरन लिखने के बाद आप ये डैश वाला sign लगाते है तो दोस्तों यही sign होता है निर्देशक चिन इसका परियोग किसी भी कथन या फिर उधारन या कोई विवरन देने के लिए किय जाता है यानि अगर हम अपनी बात को और जादे explain करना चाहते है उधानन देते हैं या किसी का कथन कहते है तो वहां परियोग किया जाता है निर्देशंचिन का for example कि श्री परताप ने कहा सित्य के मार्ग पर चलना चाहिए तो यह उनका कथन है ठीक है उसे हम कैसे लिखें हैंगे हम निर्देशक्चिन सत्य के मार्ग में बद चलना चाहिए ठीक है दोस्तों किलीए हुआ हमने इस अशोप पूर एक बार पर बताए कि कहां हमने निर्देशंचिन का तक हमने यहीं पर पड़ियों तो दोस्तों gouvernementu88 जहां हमने उधारन लिखाया और उसके बाद में यहां कि हम श्री परताब का कथन कह रहे हैं कि उन्होंने कहा है कि सत्य के मारण पर चलना चाहिए क्लिए है आपको चलिए अब अगला चीन आ जाता है जिसका नाम है अब हम इसके बारें बात करेंगे कॉस्ट्रक्शन के बार होती है पहली यह हो जाती है ठीक है फिर इस परकार की भी होती है और इस तरह से भी होती है तो यह होती है कॉस्ट्रक्शन ठीक है और कॉस्ट्रक्शन का परियोग वाक्य के मध्य में आए कथिन सब्दों के अर्थ अथ्वा नाटक आदी में निर्देश देने के लिए किय आजाता है। कि यदी कोई कठिन सफदा जाता है और हमें उसका वहीं पर अर्थ इसपर्ष्ट करना होता है तो हम क्या करते हैं उसे कौश्ट्रक बन करके उसका अर्थ वहाँ दर्शार देते हैं ठीक है जैसे हम इसका एक्जामपल देखते हैं कि मनुष्य स्वेभावत है एक्जामपल क्या है मनुष्य स्वेभावत है क्या होता है जिग्यासु होता है ठीक है ना जिग्यासु जिग्यासू होता है जिग्यासू किसे कहते हैं अब हमें इसका अर्थिस्पस्ट करन रहा है तो जिसे जानने की इच्छा रखने वाला ठीक है उसे कहते हैं जिग्यासू जानने की इच्छा रखने वाला ठीक है दोस्तो ये इसलिए हमने यहां पे construction का परियोग किया क्योंकि हमें यहां पर जिग्यासु का अर्थ स्वस्ट करना था ठीक है तो बाक्य को पूरा करते हैं कि मनुस्य स्वभावत है जिग्यासु होता है समझ आए आपको अच्छे से ठीक है तो चलिए अब बात करते हैं अगले विरामचीन के बारे में ठीक है दोस्तों तो चलिए अगला विरामचीन देखते हैं जिसका नाम है त्रूटी बौधक चिन ठीक है त्रूटी बौधक चिन दोस्तों इसे हम एक नाम से और जानते हैं जिसे कहते हैं हंस्पथ ठीक है आपके एक्जाम में इन दोनों में से कोई भी वर्ड यूज हो कि कि आपको हंस्पद explain करना है क्या होता है या आपको बताना है तुरूटी वोदक्चिन क्या होता है तो आप सेम लिखेंगे क्योंकि एक ही है ठीक है दोस्तों तो अब देखते हैं कहां इनका परियोग किया जाता है जब आप कुछ कोई sentence लिखते है और उसमें कोई भी उसका अंस्चूट जाता है या गलत हो जाता है तो वहां पर उसे सही करने के लिए हम हंस्पद का या फिर तुरूटी वोदक्चिन का परियोग करते है ठीक है जैसे आपके सामने एक उधारण है कि राम अच्छा लड़का है ठीक है यह एक sentence है और हम इसमें भूल गये है लड़का लिखना राम अच्छा है सिर्फ इतना लिख दिया बाद में हमें याद आया कि अरे यार इस sentence का एक अंस्ट तो हमारा छूट गया है क्या कि राम अच्छा यह भी तो बताना था क्या है कि तुछी मां तो यहां हमने परियोग किया यह थूटी बॉल्दक या फिर हनस्पध चिन का इस तरहां का यह चिन होता है ख्लियर होता है आपको ठीक है दूस्तों तो चलिए अब ठीक है ना कि जब हमें किसी बात का विवरन देना हो उसके बारे में और अधिक समझाना हो तो हम इस परकार के चिन का परियोग करते हैं इसे हम कहते हैं विवरन चिन किसी विशय अथवा बात को समझाने के लिए या निर्देश देने के लिए हम विवरन चिन का परियोग करत जैसे हमने बताना है कि संग्या के तीन भेद होते हैं ठीक है यह इस तरह का होता है मेरी बीच पे लगाना भूल गई थी तो यह होता है विवरण चिन और हमें इसका एक्जाम्पल देखते हैं उसके थू और समझ आएगा कि जैसे हमें एक्स्प्रेंग करना है कि संग्या के मुख्यते तीन भेद होते हैं ठीक है दोस्तों एक्जाम्पल संग्या के तीन भेद होते हैं अब हमें परियोग करना है विवरण चिन का ठीक है दोस्तों यहां पर हमने परियोग किया विवरण चिन का अब हम आगे लिख देते हैं कौन व्यक्ति वाचक भाव वाचक और जाती वाचक ठीक है तो यह वाक्ये पूरा होगे यहां भे लगा दिया हमने सबसे पहले वाला विराम जो हमने पढ़ा था विराम किलियर होगे आपको विवरण चिन का परियोग हम तब करते हैं जब हमें किसी भी बात को पूरा समझाना हो या फिर कोई निर्देश देना हो तो हम परियोग करते हैं विवरण चिन का यानि उपा नीचे बिन्दू और बीच में ऐसा डैश वाला चिन यह होता है दोस और जातिवाचक, ठीक है दोस्तों तो चलिए अगरा देखते हैं, तो दोस्तों अगला चिन होता है लाघःओ朝 gyne, इसके बारे में जानेंगे लागव चिन इसको परियोग कैसे करते हैं उसके बारे में जा लेते हैं कि किसी बड़े शब्द या किसी परशिद सब्द को शंचेप में लिखने के लिए हम क्या करते हैं कि उस शब्द का जो पहला आक्षर होता है उसे लिखने के बाद उसके बाद में इस सुन्य के जैसा चिन लगा देते हैं तो उसे ही हम लागव चिन कहते हैं जैसे इसका उधारण देखते हैं हमें लिखना है डॉक्टर ठीक है दोस्तो तो डॉक्टर के लिए डॉक्टर के लिए हम क्या परियोग करते हैं पहला सब्सक्राइब लिखा उसके बाद में लगा दिया हमने यह लागव चिन ठीक है अगर पंडित लिखना है तो हम कैसे लिखते हैं पंडित लुक्ट लिखना है उतर पर्देश बड़ा शब्द है पर्सिद सब्द है तो हम किस तरीके से लिख देते हैं उसको शौट में उतर प्रदेश ठीक है दोस्तो तो इस तरीके से परियोग किया जाता है लागव चिन का तो दोस्तो हम अपनी पूरी क्लास कंप्लीट कर चु और इसने पहली अगर वीडियो आपसे मिस हो गई है तो आपको आई बटन में प्लेलिस्ट मिल जाएगी वहां पर आपको वीडियो मिल जाएगी इसका पहला बार ठीक है दोस्तों तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट बोक्स में जरूर बताइए और अगर नहीं है चेनल पर तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें नमस्ते दोस्तों अगर कोई भी पॉइंट आपको समझ नहीं आया तो कमेंट बोक्स में कमेंट करिएगा मैं नेक्स वीडियो में उसको फिर से एक्स्प्लें करूँगी और अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें आप चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना पूरें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें थैंक यूँ